नमस्ते साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel babu joshi nyolakhi में। साथियों, आज के इस video में हम बात करने वाले हैं first timer बछिया अगर आपकी 2 माह की प्रेग्नेंट हो चुकी है तो कौन-कौन से लक्षण आपको दिखाई देंगे पशु के अंदर, ताकि आप पहचान कर सकें। क्योंकि बहुत बार ऐसा रहता है कि जो first timer बछिया रहती है वो पशुपालक भाई ये देखते हैं कि क्या हमारा पशु गाभिन हुआ भी है या नहीं भी, क्योंकि जो साइकिल होती है 21 दिनों की हीट में आने की, कई बार पशुपालक भाई अपने यहाँ जो बिजी जो उनका शेड्यूल होता है इसके कारण यह पहचान नहीं कर पाते कि हमारा पशु अभी गाभिन हुआ है या नहीं, या फिर दोबारा से हीट में आएगा या नहीं। और बहुत सारी जो बच्चे रहती है first timer की वह साइलेंट हीट में भी आती है, तो ऐसे में पहचान करना काफ़ी मुश्किल है। लेकिन मैं आपको कहना चाहूँगा, ये जो आप बच्चा देख रहे हो ये first timer बछिया जो अभी तकरीबन 2 माह की गाभिन हुई है, तो ये देखिए इसका जो चेंजेस आए इसमें बहुत ज़्यादा शांत स्वभाव की हो चुकी है साथियों। पहले जब हम इसको खोलते थे या इसके पास भी जाते थे ना, तो ये मतलब थोड़ा सी उत्तेजित रहती थी, थोड़ा सा ये हड़बड़ाने लगती थी, और जब खोल देते थे ना तो ये भाग जाती थी। तो अभी जो इसका स्वभाव है, सबसे बड़ा जो लक्षण आपको दिखाई देगा स्वभाव में, देखिए अभी एकदम शांत, बहुत ज़्यादा स्वभाव इसका सरल हो चुका है। दूसरा अगर हम लक्षण की बात करें तो यहाँ पर जो ये पेट का जो हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है यहाँ से, इसमें थोड़ा सा आपको यहाँ पर वजन बढ़ता हुआ दिखाई देगा, पेट थोड़ा सा आपको उभरता हुआ नजर आएगा यहाँ से। इसके साथ साथ तीसरा जो लक्षण आपको दिखाई देगा, यहाँ जो आप देख सकते हो ये जो लेवटी है, जो गादी है, क्योंकि ये 2 माह की है सिर्फ, तो अभी इसकी देखिए जो अडर का विकास है वो अभी तो नहीं हुआ इतना, लेकिन कहीं ना कहीं हम ये पहचान कर सकते हैं कि आने वाले 1-2 महीने के अंदर आपको काफ़ी अच्छी है वो गादी देखने को मिलेगी। अगर चौथे लक्षण की बात करें तो आपको जो वेजेना पार्ट एकदम साफ सुथरा दिखाई देगा, किसी भी प्रकार का कोई डिस्चार्ज नहीं नजर आएगा, एकदम साफ सुथरा पशु रहेगा। ये जो लक्षण आपको दिखाई दिए हैं। और इसके साथ साथ भूख करना, क्योंकि पशु भूख भी बढ़ाएगा, क्योंकि 2 महीने का हो चुका है, तो जो पेट में पल रहा बच्चा है उसका भी विकास हुआ है, तो पशु भूख भी बढ़ाएगा, क्योंकि बच्चे को भी पोषण चाहिए, भूख भी बढ़ेगी। इसके साथ साथ प्यास भी बढ़ाएगा पशु। और ये देखिए यहाँ से आप देख सकते हो पशु खुद का वजन है वो बढ़ाना शुरू कर रहा है। ये देखिए खुद का वजन जैसे जैसे बच्चा पेट में बड़ा होता जा रहा है वैसे वैसे खुद का वजन भी यह ग्रो कर रही है। तो इस प्रकार से हम बछिया की पहचान कर सकते हैं। और इसके साथ साथ हमें यह भी ध्यान रखना है कि जब हम एआई करवाएं first timer की, तो उसके बाद हमें तकरीबन 21 दिनों तक, क्योंकि लगभग 21 दिन बाद है वो साइकिल, अगर आपका स्वस्थ पशु है तो हीट में आता है दोबारा से, तो हमें ध्यान रखना है कि 21 दिन बाद कहीं हमारा पशु दोबारा तो हीट में नहीं आ गया है। तो अगर वह नहीं आ रहा है और दोबारा भी नहीं आ रहा है, यानी 2 बार अगर साइकिल जो हीट की रहती है उसमें हीट में नहीं आता है पशु, तो 100% आपका पशु ठहर गया है, गाभिन हो गया है। तो ये सारे लक्षण आप इस बच्चे के अंदर देख सकते हो जो अभी first timer है और सिर्फ दो महीने की pregnant है। तो अभी मैं इसको खड़ा करके आपको दिखाता हूँ जो इसका अडर है या जो इसकी, ये देखिए, ये देख सकते हो आप यहाँ से, ये देखिए इस प्रकार का जो अडर है वो हल्का सा आपको बाहर नजर आएगा। ये देखिए, तो अभी जैसे जैसे समय बढ़ता जाएगा वैसे वैसे इसका जो पेट लेफ्ट साइड में यहाँ से आप देख सकते हो इसमें भी उभार नजर आएगा और साथ ही साथ इसका वजन भी आपको बढ़ता हुआ नजर आएगा।